दोस्तो आई पे दोजे 20 के निलावी खतम हो चुका है और निलावी में KKR के टीम ने 9 खिलाडी खरीद चुके है लेकिन दोस्तो केके टीम को दो बर कप जिताने बला कपतान गौताम गंभी ने स्टार पोर्स के एक सो में बाच्चित के दोरान केके टीम के करें स्कॉट को लेकर काफी नाराजगी दिखाया है जी हाँ दोस्तो गौताम गंभीर के मुताबी KKR के ओक्षन बिल्कूल ठीक ठाग गया लेकिन KKR के टीम ने ओएन मरगन, सुनिल नरेन और आन्दे रसल के बैकाप खिलाडी खरीदना एक दम से भूल गए तो दोस्तो मैं आपको इस वीडियो में तीन ऐसे खिलाडी के बार में डिसकास करने बाला हूँ जिनको KKR के टीम नीला में के बाद भी रिप्लेस्मेंट के तौर पर खरीच सकता है तो चलिए सुल करते हैं उससे पहले अगर आप भी IPL का फैन है और इसी तरस का वीडियो देखना पसंद करते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राब करने के बाद बेल आइकोन जरू दबा दीजिए दोस्तो किसी मैच के दौरन अगर किसी खिलाडी को चोट के चलते टीम से बाहर होना परे तो टीम में बेकउप या रिप्लेस्मेंट खिलाडी काफी जरूड़ात होता है और KKR टीम में ऐसा तीम खिलाडी है जिनका बैकाप खिलाडी KKR को पहले से ढून के रखना पड़ेगा तो नमबर एक पह कॉलीन इंगाम दोस्तो KKR के टीम ने निलामी में दिली के साथ बीडिंग जीत के O.N. मरगन को 5.25 करों में खड़िद लिए और O.N. मरगन के आने के बाद KKR टीम के मिडिल ओडर काफी मजबूत हो जाने के साथ-साथ ऐसा लग रहा है कि प्लेइंग 11 में आन्दे रसन को अराम से खेन ले के लिए थोड़ा टाइम भी मिल जाएगा लेकिन दोस्तों सोचने के बाद अगर O.N. मरगन चोटील हो गए तो उनके जगा कौन खेन ले बाला है तो ऐसे में दोस्तों KKR टीम को कॉलिन इंगाम के पीछे जाना चाहिए क्योंके दिली के टीम ने कॉलिन इंगाम को इस साल छोड़ चुके है और निला में भी अन्सोल रहे चुके है पर ये खिलारी काफी अच्छा मीडिल ओडर बल्लेबाज है कॉलिन इंगाम ने 256 T20 मैच खेल चुके है और स्टाइग रेट करिब 140 के आसपास है जो ओएन मर्गन से काफी मिलता जूलता है और क्योंके कॉलिन इंगाम के बेस प्राइस सी 50 लाग रुपे है तो KKR टीम को उनके लिए ज़्यादा पैसा भी नहीं खर्च करना पड़ेगा उसके बाद नमबर दो पह है Adam Zampa दोस्तो KKR के टीम ने इस साल बोलिंग डिपामेन काफी स्ट्रॉंग कर चुके है और टीम में बहुत सरे खिलारी मौजूद भी है लेकिन सुनी लाणिंग के बैक आप पे तोर पे कोई खिलारी समय मौजूद नहीं है प्यूस चावला को छोड़ने के बाद KKR ने बरुन चक्रोबत्ती को रिप्रेस्मेंट के तोर तक खरीद तो लिये है लेकिन उनके पास उतना experience मौजूद ना होने के करन KKR के पास quality leg spin गेंदबाज की काफी कमी अभी भी है तो इसलिए KKR टीम के पास एक option मौजूद है Australia टीम के बहतरी spin गेंदबाज Adam Jampa को खड़िदना तो Adam Jampa काफी अच्छा बोलार है और IPL में चार उभर में 19 रन देके 6 विकेर लेने का record भी है तो KKR टीम का नजर इस खिलाडी को पर जरूर रहना चाहिए और दोस्तो आखी में नमबर 3 पहल लुईस ग्रैगडी तो दोस्तो KKR के टीम में आंदे रसल के बैकाप खिलाडी ढून पाना लगबग असंबब है फिर भी पिछले साल कार्लोज बेतोय टीम में मौझूद थे पर इस साल टीम में एक भी ऐसा खिलाडी नहीं है जो आंदे रसल की जगा ले सके 2019 के IPL में हमने देखा था चोट को लेकर भी आंदे रसल ने बल्ले बाजी और गेंद बाजी दोनों में ही अपना सौप अधिसर दिये थे और अउन्सोल्ड रह चुके है पर ये घिलाडी आँदे रसल का काफी अच्छा बेकर हो सकता है तो दुष्टो ये थे तीन प्लेयर जिन को बेकप के लिए के क्या टीम को नजर में रखना चाहिए आप नीचे कोमेंड करके बताएए आप केहसाब से इन तीनों के लिए अच्छा बेकाप के लाड़ी कौन हो सकता है वीडियो पसंद आए तो एक लाइक मार दीजिए मिलते हैं अपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई एंड टेक क्यार